चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ, news of the day, NPYQs। आप मेरा Telegram Aman sir wifistudy officially से ज्वाइन करें सो that आपको कंटेंट अवेलेबल हो सके पूरे करंट अफेयर साल के आपको जो है इस Telegram Aman sir wifistudy official पे अवेलेबल होंगे। चलिए पहला करंट अफेयर, इंडिया जो है हाल फिलहाल में international climate action civil aviation जो है उसको ज्वाइन करने वाला है। उसके अलावा और भी चीज़ें जो है इंडिया ज्वाइन करेगा। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा अनाउंस किया गया है कि इंडिया जो है पहले तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन जो carbon offsetting and reduction scheme है कोरिसिया, उसके अलावा long term aspiration goal L G L T A G, इन सबको जो है ज्वाइन करेंगे फ्रॉम 2027। और इसके बारे में पूरा डिटेल में जानते हैं। पहले एक क्वेश्चन आप सभी के सामने, रस्ट जो है जो जंग लगता है लोहे पे, वो किसकी वजह से लगता है? आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए अगर कोरोसिया की अगर बात करी जाए तो ये ग्लोबल स्कीम है जो कि आई सी ए ओ के द्वारा ही एस्टेब्लिश की गई, जिसमें सी ओ टू के एमिशन के ऊपर जो है बात की गई। इंटरनेशनल एविएशन जो है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है वो कम हो, ठीक है, उस पर जो है चीज़ें की, जैसे लाइक कार्बन क्रेडिट हो गया, सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल का यूज़ करना हो गया। तो ये है। आई सी ए ओ की बात करी जाए तो एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की, जिसकी स्थापना 1944 में हुई थी, सो that की जो पूरी दुनिया भर में एयर ट्रांसपोर्टेशन है उसके लेके जो है रूल्स बनाए जा सके, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मॉन्ट्रियल कनाडा में है। एक और करंट अफेयर देखिए, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023, तो ये इंपॉर्टेंट डाटा है। देखिए अभी जो रिपोर्ट है ये तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स देता है, ठीक है, इस रिपोर्ट को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को। इंडिया का रैंक 161, 180 कंट्रीज में, जिसमें इंडिया का स्कोर 36.62 है, ठीक है। बीस बाईस में इंडिया का रैंक 150 था, तो थोड़े से बदलाव देखने को मिले हैं अभी भी। उसके अलावा देखें तो एक ये आपके सामने समक्ष क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, equal justice free legal aid जो है कौन से आर्टिकल से संबंधित है इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन में? तो आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम के बारे में पूरा जानते हैं। देखिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा 1993 में रिकमेंडेशन दी गई, उसके बाद इसे स्टार्ट किया गया, ठीक है। थीम इस बार का जो रहा, shaping a future of rights, the freedom expression as a driver for all the other human rights. तो ये आपका इस बार का थीम है, याद रखिएगा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स का। जो टॉप कंट्रीज है थ्री, पहला नॉर्वे है, दूसरे नंबर पर आयरलैंड, डेनमार्क और सबसे बॉटम कंट्रीज वियतनाम, चाइना और नॉर्थ कोरिया, ठीक है। तो एक और करंट अफेयर देखिएगा, हाल फिलहाल में एक टाइगर जो है डेड पाया गया सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में, वो कहाँ पे है? तो ऑब्वियसली it's in Orissa, क्योंकि सिमलीपाल जो टाइगर रिजर्व है उड़ीसा में है, और ये स्पेसिफिकली मयूरभंज जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे जो है देखा, ठीक है। बेसिकली ये जो जो रिजर्व्स होते हैं वो कोर एरिया में होते हैं, तो कोर एरिया के ऊपर भी याद रखिएगा। उड़ीसा के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उनका कहना है कि जो टाइगर्स की फाइट हुई उसी के बीच में एक की मृत्यु हुई है, बाकी मेन कोज अभी नहीं पता है, ठीक है। टाइगर रिजर्व जो कौन सा है जो टॉप पे रहा एक्सीलेंट कैटेगरी में अभी मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवैल्यूएशन में, तो परियार टाइगर रिजर्व टॉप पे रहा। फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट इंडिया में जो कि बेसिक डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करा रहा सभी ट्राइबल्स को, तो वायनाड है। एक और करंट अफेयर देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट वन। हाल फिलहाल में कौन से देश की जो महिला जर्नलिस्ट हैं जो कि जेल में हैं उनको United Nation press freedom award दिया गया? तो दोस्तों ये जो है ईरान से हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। यूनाइटेड नेशन ने अनाउंस किया है कि जो इस बार का जो फ्रीडम इंडेक्स है, ठीक है, प्रेस का, वो जो है पहला तो नीलोफर हमीदी, दूसरा इलाहा मोहम्मदी और नरगिस मोहम्मदी, इनको दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको मिल सकता है। उसके अलावा जो है doctor A P J Abdul Kalam life time achievement award किसे? टी के, ठीक है, रंगराजन। उसके अलावा कौन सी कंट्री है जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर रहा? तो अमेरिका रहा। एक और करंट अफेयर देखिए आप सभी के सामने। देखिए कौन से देश के प्रेसिडेंट जो हैं उन्होंने अनाउंस किया है रिसेंटली रेफरेंडम जीता है और कॉन्स्टिट्यूशन रीराइट कर रहा है, उज़्बेकिस्तान। देखिए आप प्रेसिडेंट रेफरेंडम जीते हैं इसमें, क्योंकि जो नया कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें ये कहा जा रहा है कि ट्वेंटी फोर्टी तक जो राष्ट्रपति हैं वही रहेंगे, करंट प्रेसिडेंट ही रहेंगे, ठीक है। तो उधर के वोटर्स ने जो है उज़्बेकिस्तान के वोटर्स ने रेफरेंडम में, ठीक है, नया कॉन्स्टिट्यूशन लाने का भी कहा है और राष्ट्रपति को ट्वेंटी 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 फोर्टी तक रहने का भी जो है रेफरेंडम किया। सिक्सटी टू परसेंट वोटिंग हुई थी, तो ये इम्पोर्टेंट आ सकता है रेफरेंडम कहाँ पे हुआ। तो मोहम्मद इरफान अली हाल में प्रवासी भारतीय सम्मान अवार्ड मिला है, तो ये कौन से देश के प्रेसिडेंट हैं? तो गयाना। उसके अलावा मलयालम लैंग्वेज में केरला हाईएस्ट सिविलियन ऑनर, ठीक है, किसे मिला है? एम टी वासुदेवन नायर। एक और करंट अफेयर देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट वन। हाल फिलहाल में पहला को, कौन सा ऐसा देश है जो कि first time men's Asia cup qualify किया है? तो ये नेपाल ने क्वालिफाई किया है। नेपाल पहली बार मेंस एशिया कप जो है पूरे इतिहास में पहली बार क्वालिफाई किया है। नेपाल ने यूएई को हराया सात विकेट से फाइनल में एसीसी मेंस प्रीमियर कप में, तो ये इंपॉर्टेंट आ सकता है। उसके अलावा सेकंड इंडियन प्लेयर जिसने स्कोर किया पाँच हज़ार रन और पाँच सौ wicket Ravindra Jadeja. Seventh Indian fast bowler to take hundred wickets तो मोहम्मद शमी। चलिए कल एक सवाल पूछा गया था, पोस्ट मिला जो है कि स्टेट में, तो ये आंसर जो है बिल्कुल सही, ठीक है।
देखिए आज का सवाल देखते हैं, सॉरी ये क्वेश्चन अलग है। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तवांग जो है, जो लासा से कनेक्ट होता है, ये कौन सा दर्रा है? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा, तो ये इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन आपको आ, मिल सकता है, ठीक है। और ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन हो गया, ये आंसर गलत हो गया इसका, है ना। तो तवांग, आज का सवाल देखिए, ये गलत स्लाइड लगी है, ठीक है, ये गलत स्लाइड लगी है। तवांग और लासा के बीच में जो दर्रा कनेक्ट होता है वो दर्रा कौन सा है? तो आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिए। बाकी मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करें, aman sir wifistudy official आप सभी के सामने, इसको आप ज्वाइन करें कंटेंट के लिए। लाइव अमन कोड से आप सब्सक्रिप्शन ज़रूर ले सकते हैं। देखो सब्सक्रिप्शन लेने के बेनिफिट रहते हैं, जैसे आप जब भी टीचर से पढ़ते हैं तो अनलिमिटेड एक्सेस होता है, पढ़ाई अच्छे से हो पाएगी। लाइव अमन कोड से बड़ा डिस्काउंट भी मिल जाएगा आपको, कोई भी आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो आप वो ले सकते हैं, लाइव अमन कोड से यूटिलाइज कर सकते हैं। बाकी इस सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.